मोदी सरकार अपने कार्यकाल में विकास का ढोल पीट रही है, लेकिन बढ़ती महंगाई और घटती विकास दर उसकी नाकामियों को जगजाहिर कर रही है। जी हां, एक तरफ जहां रसोई Gas cylinder और पेट्रोल डीजल के दाम हर दूसरे दिन उछाल मार रहे हैं, तो वहीं अब तीसरे तिमाही में भारत की जीडीपी दर घटकर 6.6% रह गई है, जबकि पिछले साल समान तिमाही में ये 7% थी। सत्ता में आने से पहले बीजेपी ने वादा किया था कि देश की जनता के अच्छे दिन आएंगे, महंगाई दूर की जाएगी, लेकिन आज महंगाई कम होने के बजाय दिनों दिन बढ़ती जा रही है। पेट्रोल डीजल के दाम तो हर दूसरे दिन उछाल मार ही रहे हैं, वहीं अब रसोई Gas cylinder की कीमतें बढ़ाकर जनता को एक और झटका दिया गया है। गैर सब्सिडी वाला रसोई Gas cylinder 42 रुपये 50 पैसे और सब्सिडी वाले को 2 रुपये 8 पैसे महंगा कर दिया गया है। नई दरें आज से प्रभावी हो गई है। इंडियन ऑयल लिमिटेड के मुताबिक Delhi में आज से सब्सिडी वाला रसोई Gas cylinder 2 रुपये 8 पैसे महंगा होकर 495 रुपये 61 पैसे का हो गया, जबकि गैर सब्सिडी वाला Gas cylinder अब Delhi में 701 रुपये 50 पैसे का हो गया है। वहीं पेट्रोल और डीजल के दामों में आज दूसरे दिन भी बढ़ोतरी का सिलसिला जारी रहा। Delhi, कोलकाता और मुंबई में पेट्रोल के दाम में 8 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई, जबकि चेन्नई में पेट्रोल 9 पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया है। दो दिनों में देश की राजधानी Delhi में पेट्रोल के भाव में 15 पैसे प्रति लीटर की वृद्धि हो गई, जबकि डीजल 20 पैसे महंगा हो गया। तेल की कीमतों में जारी बढ़ोतरी को देखते हुए पहले ही अनुमान लगाया गया था कि मोदी सरकार की नीतियां अर्थव्यवस्था पर कड़ा प्रहार करेंगी और तीसरी तिमाही के आंकड़े सामने आते ही अब उन अटकलों पर मुहर लग गई है। आंकड़ों के मुताबिक चालू वित्त वर्ष की तीसरी तिमाही में देश की सकल घरेलू उत्पाद विकास दर गिरकर 6.6% रह गई। यह 5 तिमाहियों का निचला स्तर है। आपको बता दें कि पहली तिमाही में विकास दर 8.2% थी, जबकि दूसरी तिमाही में विकास दर 7.1% रही और अब तीसरी तिमाही में ये 7% से भी कम हो गई है। ये आंकड़े मोदी सरकार की नीतियों की पोल खोल रहे हैं। DBLIve की रिपोर्ट।